ओम गैशी महागड़े शाय नहा राधे राधे दोस्तों कैसे हैं आप सब दोस्तों शनिवार का दिन शनी देव और बर्जंग पली को समर्पित होता है शनिवार के दिन बर्जंग पली और शनी देव का विशेश रूप से पूजन किया जाता है मानिता है शनिवार के दिन बर्जंग पली का पूजन कहने से बर्जंग पली अपने भक्तों के सभी कश्टों को दूर करते हैं साथी शनी देव से संबंदित दोशों से भी राहत मिलती है शनी देव कर्णफल दाता है शनिवार के दिन शनी देव का पूजन कहने से शनी कि पूजन के साथ ही उपाई करने के लिए भी बहुत ही शुबाना जाता है हमारी धर्म शास्तों के अनुसार शनिवार के दिन किये गए उपाई अन्य दिनों की अपिक्षा बहुत ही जल्दी अपना असर दिखाते हैं और सिद्ध हो जाते हैं आपने देखा होगा कि हमारे बड़े बुजुर्ग भी अगर बच्चे को नजर भी लग जाती है तो वहवी शनिवार के दिन ही उतारी जाती है दोस्तों आज की इस बीडियो में हम आपको शनिवार के दिन करने वाले कुछ बहुत ही आसान और असरकारक उपाए बताने जा रहे हैं इनों पायों को करने स ले खर में नकारात्मक उजा प्रवेश नही करपाती घर परिवार को किसी ki बुरी नजर नहीं लगती कारियों में आरही रुकावट दूर होती है कारियों में सफलता मिलती है और घर में खुषियां आते हैं साथी धन में बरक्कत होती है धन पर अगर किसी की रोक टोक करने के लिए आप इस वीडियो को एंड तक अवश्य ही देखें अगर आपने हमारे चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं जिसी हमारी सभी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको फ्री में सबसे पहले मिल पाएं तो आएए दोस्तों जानते हैं शनिवार की दिन करने वाले कुछ बहुत ही असरकारक उपायों के बारे में दोस्तों आज हम आपको जो उपाय बताने जा रहे हैं यह उपाय आपको नमक से करने हैं नमक खाने के स्वात को तो बढ़ाता ही है साथी यह किस्मत के लिए भी फायदे मंद होता है नमक के आसान से उपाय हर समस्या को खत्म कर सकते हैं नमक नकारात्मक उजा को नश्ट करता है साथी सकारात्मक उजा को अपनी तरफ आकरशित भी करता है नमक के आसान से यह उपाई करने से घर में सुख सम्रधी बनी रहती है दोस्तों बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो अपनी दामपत्ते जीवन में खुश नहीं रहते आए दिन घर में किसी ना किसी बात को लेकर कलीश रहती है पती पत्नी में अन्बन बनी रहती है इस समस्या को दूर करने के लिए आप शनीवार के दिन एक काच की कटोरी ले काच की कटोरी हो, ग्लास हो या कोई भी काच का बरतन हो आप ले सकते हैं काच का बर्तल लेने के बाद अब आप इसमें साबुर चुद्धली वाला नमक आता है आप वह नमक इस कटोरी में रख दीजे और इस कटोरी को अप अपने बैड्रूम में रख दीजे आप इसे बैट्रूम में कहीं पर भी रख सकते हैं लेकिन ध्यान रखें बंद अलमारी में ना रखें आपको यह कटोरी खुले में रखनी है दोस्तो साधारन से दिखने वाली नमक की यह कटोरी आपके बैट्रूम में मौझूद सारी नकारात्मक उजा को अपने अंदर खीच लेगी नकारात्मक उजा ही वह बजय होती है जिससे मन अशान्त रहता है आपसी लडाई झखड़े होते हैं प्रेम कम होता चला जाता है आपस में अनबन बनी रहती है बैवाहिक जीवन मधों नहीं रहता दोस्तों जम नमक की यह कटोरी आपके बैट्रूम में जिनकारात्मक उजा को अपने अंदर खीच लेगी तब आपके बैट्रूम में सकारात्मक उजा का संचार होगा जिससे आपका मन شान्त रहेगा जिससे आप positive रहेंगे, आपकी सोच, आपकी बाते positive रहेंगे, आप खुश रहेंगे और आपका बैवाहिक जीवन भी सुख में बनेगा दोस्तों यह नमक आपको एक महिने बाद बदलना है पुराने नमक को आप किसी कागज में या पॉलिथिन में रखकर अपनी घर से बाहर फैक्स दें और नया नमक इस कटोरी में भर दें अगर समस्या जादा है तो आप यह नमक अगली शनिवार को ही बदल दें ध्यान रखें आप जब भी नमक बदलें तो शनिवार के दिन ही बदलें दोस्तों अगर आपके परिवार में कोई व्यक्ति ऐसा है जो लगातार बीमार रहता है या फिर कोई ना कोई समस्या उस व्यक्ति को बनी रहती है कभी नजर लग जाती है कभी कोई बीमारी हो जाती है या कोई ऐसा व्यक्ति है जिसका कारे कभी बनता ही नहीं है हर कारे में असफलता ही मिलती है तो इस समस्या को दूर करने के लिए आप एक काच के बरतन पे साबुत टेली वाला नमक रखें और इस नमक के बरतन को आप उस बीमार व्यक्ति के सिरहाने रखतें अगर वह व्यक्ति किसी बैड या चारपाई पर सोते हैं जहां सिरहाने नीचे रखने की जगे हो तो आप उनके तक्ये के ठीक नीचे जमीन पर इस बरतन को रखतें जगह ना हो तो आप उस व्यक्ति के सिरहाने बैट के साइड में या फिर बैट के पीछे की तरफ भी इस बरतन को रख सकते हैं दोस्तों इस नमक के बरतन को आपको उस व्यक्ति के सिरहाने हमेशा रखे रहने देना है जब नेक्स सटरडे आए तब आप इस नमक को बदल दें और पुराने नमक को टॉलेट में डाल का फ्रश कर दें और फिसे नया नमक भरकर इस बरतन को उस व्यक्ति के सिरहाने रखे दें दोस्तों इस उपाय को कहने से आप देखेंगे कि उस व्यक्ति के सिहत में धीरे धीरे सुधार होने लगेगा उस व्यक्ति के उपर जो भी नकारात्मक उजा होगी वह इस नमक में चली जाएगी यह नमक सभी नकारात्मक उजा को अपने अंदर खीच लेगा और व्यक्ति को पॉजिटिविटी का एहसास होगा इस उपाय को करने से सीहत में तो सुधार होगा ही साथी भाग्य भी साथ देने लगेगा कारियों में आ रही रुकावर दूर होंगी और सफलता मिलेगी कम लगे तो आप उपर से सफीद नमक जो साथा नमक होता है वह दाल सब्ची में ना डाले जब भी खाने में नमक कम हो तो उपर से सदय काला नमक ही आप खाने में मिलाएं ऐसा कहने से शनी शंद्र और मंगल का दुश प्रभाब नहीं होगा नमक की इस छोटी सी बात को आ बहुत ही धन नाता दो है लेकिन बेखुरुक्ति हो जाता जैसे कि रुपया आते ही कोई ना कोई बीमार बढ़ जाता है और कोई प्रॉटक्ट नहीं चल रहा है घर में आलत से रहता है लडाई जगड़े रहते हैं बहुत तनाव रहता है इन सब समस्याओं को दूर कहने के लिए दोस्तों आप नमक का ये आसान सा उपाय अवश्य ही करें इस उपाय को आपको काले नमक से कहना हैं उपाई कैने केली काले नमक की जो साबुत काला नमक होता है उसकी आप गिनकर साथ डेलियां ले लें अब इन डेलियों को आप लाल रंगी कपड़े में बांद लें और एक पोटली तेयार कर लें अब इस पोटली को आप अपने घर के मुख्य दर्वाजे पर टांग दे अगर ब्यापार में धाटा चल रहा है ब्यापार में दिक्कत आ रही है आपका कोई ओफिस है वहां आपको समस्या है तो आप इस नमक को अपने ब्यापार या फिर ओफिस के मुख्य दर्वाजे पर टांग दें आप इस नमक की पोटली को अपने घर के मुख्य द्वार के इस तरहें पोटली बनाकर घर के मुख्य द्वार या ब्यापार इस्थल के मुख्य द्वार पर लटकाने से, घर ब्यापार इस्थल पर कोई भी नकारात्मक उज़ा प्रवेश नहीं कर पाती. इस पोटली की बजह से घर की तरफ सकारात्मक उजा आकर्शित होती है, जिससे घर में लड़ाई छकड़े होना बंध हो जाते हैं, नकारात्मक उजा नश्ट हो जाती है और घर में खुशाली आती है, घर में धन की हानी होना बंध हो जाती है, फ्याथ की चीजों में धन खर प्रवेश नहीं लगती ब्यापार में बढ़ोत्री होती है ब्यापार इस थर्प जो भी नकारात्मक ऊचा होती है वह नश्ट हो जाती है इससे ब्यापार में दिन दूनी राक्षोगनी दरक्की होती है मानिता है इस पोटली को मुख्य द्वार पर लटकाने से घर और ब्यापार इस थल पर कोई भी बुरी शक्ति प्रवेश नहीं कर पाती साधारन सी देखने वारे यह पोटली परिवार के सदस्यों की और रुपे पैसी की बुरी नजय से भी बचाब करती है दोस्तों इस नमक को आप एक महीने बाद शनिवार के दिन ही बदले अगर समस्या जादा है तो शुरुवाती तेन शनिवार आप इस नमक को बदले और फिर एक महीने बाद इस नमक को बदलना शुरू करे पुराने नमक को आप टॉयलेट में डाल का फ्रश कर दे दोस्तों शनीवार के दिन नमक के यह आसान सी उपाई अवश्य करें और इनसी लाव राफ्ट करें उमीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी प्लीज लाइक करें हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिस्तेदारों में जदर से जदर शेयर करें जिसी भे भी इ उठा सकें हमारी और भी वीडियो के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्स फॉर वाचिंग राधे राधे